Hey guys, welcome back to mister Vyas. और आज हम बात करने वाले हैं Google sandbox का कॉन्सेप्ट क्या है, क्यों कोई नई वेबसाइट होती है वो क्विकली रैंक नहीं करती है चाहे उसका कंटेंट कितना भी अच्छा हो। इसके पीछे गूगल का क्या कहना है और इसके पीछे कुछ एक्सपर्ट एडवाइसेस का क्या कहना है, ये सारे डाउट्स मैं आपके इस वीडियो के अंदर मैं क्लियर करने वाला हूं within next 3 to 4 days, because मुझे बहुत सारे सवाल आ रहे हैं कि भाई मेरी साइट चालू की है मैंने 2 महीने हुए हैं लेकिन अभी तक वो कुछ रैंक नहीं हो पा रही है, किसी भी तरीके से अप रैंक नहीं हो रही है, कोई कीवर्ड इंडेक्स नहीं हो पा रहा है, उसके पीछे की वजह क्या है। सो गाइस, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके अपने ओपिनियन बताना कि आपकी साइट पे क्या रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम शुरू करते हैं। एनीवेज गाइस, I hope कि यार आप लोगों ने चैनल तो सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया हो तो कोई पुराना वीडियो देख लो, अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो पे आकर सब्सक्राइब कर लो, चैनल को सब्सक्राइब करो, because I guarantee you will like my content. Anyways guys, सबसे पहले बात करते हैं Google sandbox क्या होता है। देखिए गाइस, इसके पीछे का कोई भी लॉजिक एक्चुअली गूगल ने कभी भी डिस्क्लोज नहीं किया है, लेकिन गूगल के कुछ एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने कहीं ना कहीं इंडिकेशन दिया है कि गूगल के पास कोई एक ऐसा डिफरेंट एल्गोरिथम होता है जो नई साइट्स को डिफरेंट तरीके से इंडेक्स करता है। Google sandbox जो लोगों का कहना है वो एक दूसरे तरीके का एल्गोरिथम है। जब भी आपकी कोई नई वेबसाइट्स होती है, डेफिनेटली ये क्यों होता है वो भी मैं एक्सप्लेन करता हूं। आपकी जब भी कोई नई वेबसाइट्स होती है तो उस वेबसाइट की ऑथोरिटी नहीं होती है। It doesn't matter कि आप उस पर होने वाला पोस्ट 15,000 वर्ड का हो या 5,000 का हो या 300 वर्ड का हो, गूगल के लिए आपकी साइट ब्रांड न्यू है, आपने जो कंटेंट लिखा है उसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, मतलब कोई ऐसी जगह नहीं है जहां से गूगल आपके कंटेंट पे बिलीव कर सके। इसलिए क्या करता है, जब भी आपकी नई साइट्स होती है उसको एक अलग से जोन में रखा जाता है, उसके लिए एक अलग से क्राउलर आपकी साइट को आने के बाद आपके कीवर्ड को अलग पोजीशन पे सेट करता है। मतलब कि आपकी साइट पे आपको क्विकली रिजल्ट्स नहीं देखने मिलते, चाहे आप कोई से भी स्ट्रेटजी यूज कर लो, ऐसा कहना है एक्सपर्ट का। लेकिन गूगल का ऑफिशियली ऐसा कहना है कि हमारे पास ऐसा कोई एल्गोरिथम है नहीं, और ये जो चीज है जिसको एक्सपर्ट ने नाम दिया that is Google sandbox, मतलब एक ऐसा बॉक्स जहां पर आपकी साइट को रखा जाता है और वो कितने दिन तक उस सेक्शन के अंदर रहेगा उसकी कोई गारंटी नहीं है। हो सकता है आपकी साइट वहां से 2 महीने में बाहर आ जाए, 1 महीने में बाहर आ जाए या 1 साल के अंदर बाहर आ जाए। तो गाइस बात करते हैं कि वो sandbox अगर ऐसे कोई चीज एग्जिस्ट भी करती है, I have experience with my site within a month मेरी साइट उस sandbox से बाहर थी क्योंकि मुझे रिजल्ट्स देखने को मिल रहे थे। अगर ऐसा कोई sandbox का कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है तो गाइस मैंने क्या किया वो मैं आपको बताऊंगा। एक्चुअली गाइस गूगल क्या करता है, आपकी जब भी कोई नई साइट होती है तो उस साइट का एक यूजर एक्सेप्टेंस टेस्टिंग होता है। मतलब कि आपने जो कंटेंट पब्लिश किया है, सबसे पहले चीज का आपकी नई साइट है तो गूगल आपके कंटेंट को बिलीव नहीं करेगा, उसको एक अलग तरीके से उसको इंडेक्स करेगा। लेकिन आपकी साइट को टेस्टिंग पर्पज से वो कभी कभी इंप्रेशंस दिखाना चालू करेगा। मतलब कि किसी यूजर ने किसी क्वेरी को पुश किया तो आपकी साइट उसको दिखेगी, और देखने के बाद मान लो यूजर ने क्लिक करके आपकी साइट पे गया, उसका एंगेजमेंट कैसा आपकी साइट के साथ में, क्या यूजर वहां पे अपना ड्वेल टाइम बढ़ा पा रहा है, क्या वो आपके कंटेंट को रीड कर रहा है, नहीं कर रहा है। अगर वो आपके कंटेंट को रीड कर रहा है और एंगेज हो रहा है तो गाइस उस केस के अंदर गूगल और टेस्टिंग करता है और ऐसे मल्टीपल टेस्टिंग के बाद उसको लगता है कि हाँ भाई आपकी साइट वैल्यूएबल है, उस पर होने वाला कंटेंट है वो यूजर के इंटेंट को फुलफिल करता है। तो इसके बाद आपकी साइट को बेसिकली जो नॉर्मल क्राउलर्स आते हैं वो आपकी साइट को इंडेक्स करते हैं और आपकी साइट बाकी की तरह ही धीरे धीरे इंडेक्स होने लग जाती है। तो ये कॉन्सेप्ट होता है Google sandbox का। मैं नहीं जानता कि एग्जैक्टली इनके पास ऐसा कोई मैकेनिज्म है या नहीं है, इवन कोई नहीं जानता, इवन गूगल खुद भी किसी को ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं करता है, लेकिन yes this is a reality. और इसलिए आप में से बहुत सारे लोग जो मुझे कमेंट करते रहते हैं कि मेरी साइट पे आज बहुत ज्यादा ट्रैफिक आ रहा था, कल कुछ भी नहीं आ रहा है, कल मेरा कीवर्ड नंबर 10 की पोजीशन पे था, आज नंबर 5 की पोजीशन है। इसको बोलते हैं गूगल डांसिंग। लेकिन ये गूगल डांसिंग वो आपके यूजर एक्सेप्टेंस टेस्टिंग का ही रिजल्ट होता है। ये बहुत सारे मैंने स्टडी की है, बहुत सारे मैंने डॉक्यूमेंट्स पढ़ने के बाद में ये मेरा कंक्लूजन निकला है and that is practical, I have experience myself. और बहुत सारे लोग मुझे इसी चीज को लेकर के कमेंट भी करता है। सो गाइस Google sandbox पर डेफिनेटली आप फोकस कीजिएगा। आपकी जो इनिशियल आपकी साइट पर जो आप पोस्ट पब्लिश करते हैं उसकी क्वालिटी कंटेंट अच्छी रखिएगा, क्योंकि अगर आपकी साइट इस यूजर एक्सेप्टेंस टेस्टिंग के अंदर फेल हो जाती है तो समझ लो कि उसका फ्यूचर जो है वो बहुत ही स्ट्रगलिंग हो जाएगा। आपके फ्यूचर के कंटेंट रैंक करेंगे या नहीं करेंगे। रीजन क्या है, अगर आपकी साइट का एक भी पोस्ट रैंक होने लगता है तो उसके साथ साथ आपकी साइट के मल्टीपल पोस्ट रैंक होने लग जाते हैं, क्योंकि गूगल को चाहिए ऑथोरिटी। और ये मैं लाने वाला हूं नया वाला वीडियो जहां पे होगा हम ईट के कॉन्सेप्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, what is expertise, what is authoritativeness और what is trustworthy. मतलब ईट जो होता है जिसको गूगल आपकी साइट की एक ऑथोरिटी देता है, और अगर आपकी साइट अगर इन तीनों पैरामीटर पे फुलफिल होती है तो वो रैंक करना चालू कर देती है। सो अगर आप ये वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए, साथ ही साथ इस वीडियो के अंदर आपकी राय मुझे बताइए कि आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है या नहीं हुआ है। और guys that's why I suggest कि आपकी साइट पे पब्लिश होने वाला हर पोस्ट क्वालिटी कंटेंट होना चाहिए, तो आपकी साइट लॉन्ग रन तक चलती है क्योंकि आपने ऑथोरिटी वो गेन कर ली है। सो I hope कि गाइस आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। एक छोटी सी इंफॉर्मेशन जो बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं, तो नेवर आस्क मी कि मेरी साइट 1 महीना 2 महीने पुरानी है क्यों रैंक नहीं हो रही है। हो सकता है you are under the UAT user acceptance testing, और अगर आपकी साइट वहां पे बार बार फेल हो रही है तो गाइस उस केस के अंदर आपको कंटेंट इंप्रूवमेंट की जरूरत है। I hope कि गाइस आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और हाँ जो लोग इंग्लिश में कंटेंट पसंद करते हैं लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इंग्लिश का चैनल मैंने स्टार्ट कर दिया है और आप जाकर के वहां पे पहला वीडियो देख सकते हैं कैसे ब्लॉगिंग स्टार्ट करना, उसके 11 फंडामेंटल्स। सो गाइस आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।